जैहिन दोस्तों वेलकम है आपके अपने परिवार के अंदर तो आईए दोस्तों आज की जो वीडियो है सभी के लिए खास रहने वाली है जिनों में भी बेटा पलस टू कलियर है कर रखी है वो इस वीडियो को दो मिंट के लिए ध्यान से देखिएगा यानि की ECCE करे या DPSC इन में दोनों में डिफ्रेंस क्या है ECCE यानि की अभी जैसे वेकैंसी आई थी ECCE counselor के नाम से बेटा Early Childhood Care and Education counselor के नाम से जो वेकैंसी आई थी बेटा तो बता देना चाहता हूं कि अगर आप ये ECCE का डिप्लोमा करते हो अगर बेटा एक साल के लिए अगर कोई भी वेकैंसी निकलती है तो वहाँ पर बेटा आप लीजीबल रहोगे और ध्यान दीजिएगा वकैंसी यां इसकी बेटा हर स्टेट के अंदर निकलेंगी चाहे पंजाब है चाहे हर्याना है चाहे राज्यस्तान चाहे यूपी कोई भी बेटा अगर स्टेट है वकैंसी इसकी उसके बाद बेटा मैं बात करूंगा कि DPSC क्या होता है Diploma in Preschool Education जिसका दूसरा नाम आप इसको कह सकते हो Entity Diploma अगर बेटा दो साल के लिए vacancy निकलती है जैसे मैं बात करूं KBS केंदरिये विदालय की तो बेटा ये Diploma वहाँ पर बहुत बड़ा रोल अदा करता है जिसके पास होता है उसी का ही selection होता है ये चीज़ भी बठालो बेटा दिमाग के अंदर तो DPSC क्या है ये एक तरह से दो साल की Entity होती है और बेटा अगर दो साल की वहाँ पर requirement है तो वह पर ये Diploma बेटा चलेगा ही चलेगा तो ये चीज़ ध्यान देना अगर वनियर की बात करेंगे तो आपके लिए ECCE सबसे बैस्ट है उसके बाद अगर दो साल की बात करेंगे तो DPSC तो ध्यान देजीगा क्योंकि KBS एक semi government संस्तान है अगर मैं government की बात करूँ तो बेटा वहाँ पर ECCE बड़ा रोल अदा करेगा तो मेरी आपसे यही है कि जिन्होंने भी plus two कर रखी है बेटा तो वो इस course को करो ही करो अगर आप ये क्योंकि इसमें थोड़ा बेटा पैसा जादा इसकी fees जो university की होती है वो जादा होती है ये मान के चलो 60-70 है यार के क्रीब और ये बेटा 7-8 यार में हो जाता है असानी से कर सकते हो तो बेटा आप इन में से जो भी आपकी 24 है डिपलोमा कीजिए और अगर आप चाते हो सर बताईए कि मैं कहां से करूं कौन सा वैलिड होगा जो हमेशा lifetime काम आएगा तो बेटा नीचे नंबर चले जो भी इच्छुक ह वो इस नंबर पर कोल कर सकता है आपकी ये जो समस्या है आपको डिटेल में बेटा बता दी जाएगी अगर ये वीडियो अची लगे तो बेटा लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और कोई नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यू दोस्तो